दोस्तों अगर आप सभी ने OnePlus का Unboxing प्लस रिव्यू video नहीं देखा है तो चैनल के ऊपर अपलोड हो चुकी है, जाके जल्दी से देख लो। लेकिन आज हम इस वीडियो के अंदर अनइंस्टॉल करने वाले हैं OnePlus के जो प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन है उन सभी को। तो क्या हम ऐसा कर सकते हैं? अगर हाँ तो कैसे और नहीं तो क्यों? तो दोस्तों बिना किसी देरी के आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इस फ़ोन के अंदर कौन-कौन सी एप्लीकेशन हमें प्री इंस्टॉल्ड मिलती है जो हमें और फ़ोन्स के अंदर देखने को नहीं मिलता है। जो फर्स्ट एप्लीकेशन है जो अननोन है हम सभी के लिए वो है आपका क्लोन फ़ोन, दूसरा कम्युनिटी और तीसरा जो एप्लीकेशन है वो है आपका गेम्स, चौथा जो एप्लीकेशन है दोस्तों वो है गूगल वन, जो जनरली कोई इस्तेमाल ही नहीं करता है। अब यहाँ पे आपका एक गूगल पे, अब ये गूगल के फ़ोन्स में भी आने लगा है दोस्तों। बहुत सारे फ़ोन में मैंने गूगल पे देख लिया हूँ और अनइंस्टॉल भी नहीं होता है। अब यहाँ पे जो अगला एप्लीकेशन है वो है नेटफ्लिक्स, नेक्स्ट है वो आपका है वन प्लस स्टोर और अगला है वो है आपका गूगल न्यूज, इसके आगे जो है वो है आपका पॉडकास्ट। अब यहाँ पे आपको जो अगला एप्लीकेशन है वो है स्पॉटिफाई और यूट्यूब म्यूजिक। तो देखते हैं इनमें से कौन-कौन एप्लीकेशन हम अनइंस्टॉल कर पाते हैं। तो शायद हमें क्लोन फ़ोन शायद आगे चल के ज़रूरत पड़े, फिर भी हम यहाँ पे ऐप इन्फो में जाकर देखते हैं। अनइंस्टॉल करने का ऑप्शन दे दिया दोस्तों, हम इसे अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे अनइंस्टॉल पे क्लिक करते हैं, एक एप्लीकेशन हमारा अनइंस्टॉल हो चुका है। अगला है हमारा कम्युनिटी, ओके, इसके अंदर भी अनइंस्टॉल का बटन है। नेक्स्ट जो है वो है आपका क्लाउड सर्विस, इसके अंदर आपको अनइंस्टॉल का बटन नहीं है। अगला जो एप्लीकेशन है वो है आपका गेम्स, इसे भी हम अनइंस्टॉल कर सकते हैं। जहाँ तक मैं पढ़ा हूँ जो गेम्स एप्लीकेशन है वो आपके बैकग्राउंड में रैम वगैरह सब कुछ क्लियर कर देता है, आपका जो फ़ोन है वो फ्री अप स्पेस कर देता है, जिससे होगा क्या कि जब भी आप पबजी या फिर कोई और गेम खेलोगे तो उसमें जो परफॉर्मेंस होगी वो स्मूथ मिलेगा। तो उस पर्पस के लिए गेम एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड है, तो यहाँ पे इसे भी हम अनइंस्टॉल कर सकते हैं। अगला जो एप्लीकेशन हम ट्राई करेंगे अनइंस्टॉल करने का वो है आपका गूगल वन, तो इसे भी हम अनइंस्टॉल कर सकते हैं। कुछ कुछ फ़ोन में ये अनइंस्टॉल नहीं होता है दोस्तों, तो यहाँ पे हम इसे अनइंस्टॉल कर सकते हैं। फाइनली ट्राई करते हैं हम गूगल पे के ऊपर, तो इसे भी अनइंस्टॉल कर सकते हैं।
पोको के फ़ोन में नहीं होता है। मेरे भैया के पास पोको एम टू है, उसके अंदर ये अनइंस्टॉल नहीं होता है। तो यहाँ पे अनइंस्टॉल हो रहा है दोस्तों, फाइनली कर लिए हम लोग। अगला जो है वो नेटफ्लिक्स है। samsung के फ़ोन में तो अनइंस्टॉल होगा ही नहीं दोस्तों। फिलहाल यहाँ पे हम ट्राई करते हैं, ओ माई गॉड, अनइंस्टॉल कर सकते हैं। अगला जो एप्लीकेशन है वो है आपका गूगल न्यूज। ये मुझे टॉपिक फाइंड करने में हेल्प करता है, तो हम इसे रहने देते हैं। अगला जो है वन प्लस स्टोर, शायद ये तो अनइंस्टॉल हो जाएगा दोस्तों। अब हमारा पॉडकास्ट मैं तो सुनता ही नहीं हूँ, तो अनइंस्टॉल। वाह नाइस। स्पॉटिफाई नीड ही नहीं है, वाई टी म्यूजिक नहीं। अब ये आपका यूट्यूब की तरह हो गया, जैसे गूगल प्ले म्यूजिक आता था उसी को रिप्लेस करके ये वाई टी म्यूजिक कर दिया गया है, तो इसे अनइंस्टॉल नहीं कर सकते हैं। जो आपका जेन मोड है, ओके, इसे अनइंस्टॉल कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हमने अपने फ़ोन को पूरा का पूरा एकदम क्लीन कर लिया। कौन कौन सी एप्लीकेशन अनइंस्टॉल नहीं हुआ? तो दोस्तों हमारा दो एप्लीकेशन अनइंस्टॉल नहीं हुआ, वो है पहला क्लाउड सर्विसेज और दूसरा वाई टी म्यूजिक। बाकी सारी एप्लीकेशन हमारा अनइंस्टॉल हो चुका है। अपना नाम चेंज कर लेना चाहिए और इतना जब अच्छा फीचर दे रहे हैं तो इन्हें नाम रख लेना चाहिए स्टॉक एंड्रॉयड, क्योंकि मुझे तो ये स्टॉक एंड्रॉयड वाली फील है। बाकी आपको कैसा लगता है नीचे कमेंट करके बताइएगा, और वीडियो कैसी लगी वो भी आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा।